Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज झटपट से हम बनाएंगे बहुत ही यमी सा डिलीशियस benne dosa, जो कर्नाटका का बहुत ही फेमस benne dosa है। अंदर से ये डोसा सॉफ्ट होता है, ऊपर से क्रिस्पी होता है और ये डोसा थोड़ा सा मोटा होता है। तो झटपट से इंस्टेंट वाला डोसा कैसे बनेगा ये हम देख लेते हैं। यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को पहले से निकाल करके रखा है। दही को हम डालेंगे यहाँ पर दो टेबल स्पून पोहे के अंदर। ठीक है दोस्तों, पोहा हमने लिया है दो से तीन टेबल स्पून या फिर आप वन फोर्थ कप समझ सकते हो। इसके अंदर मैंने दो से तीन टेबल स्पून गाढ़ा दही डाल दिया है और दो टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ सूजी। ठीक है, अब सूजी जो है वो लिक्विड ज़्यादा अब्जॉर्ब करता है, इसलिए मैंने यहाँ पर दही थोड़ा और डाल दिया है और इतनी देर तक के लिए हम इसको मिलाएंगे कि ये अच्छे से भीग जाए। दही हमारा काफ़ी गाढ़ा है, इसलिए मैंने इसके अंदर दो टेबल स्पून पानी डाल दिया है। पानी की ज़रूरत और लगेगी तो हम थोड़ा सा और ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इनको बहुत ही अच्छे से मिला दिया है, काफ़ी थिक सा यहाँ पर बैटर नज़र आ रहा है। इसको साइड में करते हैं। एक मीडियम का मैंने आलू लिया है, कोई भी आलू आप ले लीजिए, मैंने लाल वाला आलू लिया है, मेरे घर में ही ज़्यादा खाया जाता है। तो इसको हम छील लेंगे। वैसे तो ये डोसा बनता है बैटर को फर्मेंट करके, जैसे हमारा साउथ इंडियन डोसा बनता है ना, क्रिस्पी करारा वाला डोसा, उस तरीके से इसके बैटर को रात भर के लिए आठ से दस घंटे के लिए फर्मेंट किया जाता है। लेकिन आज हम बना रहे हैं बिल्कुल इंस्टेंट वाला, क्योंकि ब्रेकफास्ट में कभी-कभी हम सडन ऑफ प्लान जो है वो ब्रेकफास्ट बनाते हैं, तो ये डोसा बिल्कुल परफेक्ट है। मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी डाला और ये भीगा हुआ हमने पोहा और सूजी डाल दिया है। उसके बाद में इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ठीक है दोस्तों, और मैंने ले लिया यहाँ पर ये बेसन, बेसन मैंने लिया है हाफ कप और यहाँ पर हमने चावल का आटा लिया है। तो सबसे पहले इसके अंदर हम दही डाल देते हैं। 125 ग्राम के जितना दही है, ये दही हमारा बहुत ही थिक और गाढ़ा है, तो इसलिए मुझे यहाँ पर बार-बार पानी भी लगने वाला है। और ये एक कप जो चावल का आटा है ना, ये मैं पूरा नहीं डालूंगी, थ्री फोर्थ कप के जितना ही मैं ऐड करूंगी। अगर आप पोहा नहीं डाल रहे हो, पोहा घर में नहीं है, तो फिर आप एक कप तक ये चावल का आटा ले सकते हो। अब चावल का आटा डालने के बाद में बैटर काफी थिक हो गया है, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालूंगी क्योंकि मुझे इनको करना है ग्राइंड। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैं रेड चिल्ली भी ऐड करूंगी, जिसको मैंने थोड़ा सा पानी में भिगा करके रखा था। भिगा कर रखने से चिल्ली जो है वो सोख हो जाती है। तो वन फोर्थ कप जो चावल का आटा बच गया है, मैंने उसको साइड में कर दिया है, मुझे उसकी अब जरूरत नहीं है। बैटर की कंसिस्टेंसी अब राइट है। ये दो चिल्ली सोख की हुई मैंने डाल दिया है। दो से तीन गार्लिक आप डाल सकते हो, बड़े थे तो मैंने दो डाले। अब हम इसको एकदम अच्छा स्मूथ जो है ना वो ग्राइंड करके ले लेंगे। इसके अंदर चावल का आटा था इस बाउल में, उसी में मैंने ये बैटर डाल दिया है। बैटर की आप थिकनेस देखिए, ना तो ज्यादा थिक होगा और ना एकदम पतला बनाना है आपने।
इसको हम मिला करके रखते हैं अभी साइड में। थोड़ी देर के लिए इसको साइड में रखेंगे 10 से 15 मिनट। इस बीच हम फटाफट से दो चटनियाँ बनाएँगे जो इस डोसे के साथ में बहुत ही यमी लगती है। दो टेबल स्पून मैंने पैन के अंदर दोस्तों ऑयल डाला और ये मैंने डाल दिया पीनट, यानी कि मूंगफली। ये कच्चा मूंगफली है, इसलिए मैं इसको रोस्ट कर रही हूँ। अगर आपके पास में रोस्टेड है, तब तो फिर आपका काम ना बहुत ही जल्दी से हो जाएगा। It means कि आपका यहाँ पर पीनट को फ्राई करने का टाइम जो है ना वो बच जाएगा। तो अब मैं यहाँ पर दोस्तों तड़के सॉरी यहाँ पर मैंने जीरा डाल दिया है लगभग एक टीस्पून के जितना। जीरा भी क्रैकल हो गया है पीनट के साथ में। अब मैं फ्लेम को करती हूँ ऑफ़। इसको ठंडा करके मैं डालूँगी मिक्सर जार में। गार्लिक को भी मैंने डाल दिया है, थोड़ा ये भी रोस्ट हो जाएँगे। फ्लेम ऑफ़ करके मैंने गार्लिक को ऐड किया है। चलिए इसको हम ठंडा कर लेते हैं फ़ैन ऑन करके। ये ठंडे हो गए हैं तो हमने इनको डाल दिया है मिक्सर जार में। और उसके बाद में अभी और क्या ऐड करना है वो फटाफट से देख लेंगे। तो एक चटनी हमारी रेडी हो जाएगी, बैटर भी रेस्ट कर चुका होगा। कश्मीरी लाल मिर्च को मैंने पहले से भिगा करके रखा था। ये सब मैं पहले से फ्रिज में रखती हूँ कि कब हमें क्या जो है वो ज़रूरत पड़ जाए। आप पिसी हुई कश्मीरी लाल मिर्च मेरे कई वीडियो में आपने देखा होगा, अगर वो हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। आज मेरे पास में ना नहीं था और बेसिकली मैंने इनको भिगा करके इसलिए रखा है क्योंकि मुझे इनकी इनको पीस करके रख देना फ्रिज में। थोड़ा सा मैंने फ्रेश कोकोनट डाला, ब्लैक सॉल्ट ऐड किया, पानी डाला। अच्छा हमने स्मूथ इनको ग्राइंड करके ले लिया है। ये देखिए चटनी थोड़ी सी गाढ़ी है, डोसे के लिए चटनी थोड़ी सी पतली लगती है क्योंकि हम डोसे को डिप करके उसमें खाते हैं। तो मैं इसके अंदर पानी जो है बाद में ऐड कर लूँगी। सेकेंड चटनी के लिए यहाँ पर मैंने फ्रेश कोकोनट लिया है, आधा कप, उसके छिलके निकाले। दो हरी मिर्च लिया मैंने और छोटा सा मैंने टुकड़ा अदरक का हाफ़ इंच के जितना लिया है। और यहाँ पर हम डाल देते हैं दाल चार से पाँच टेबल स्पून। पीनट हो तो आप पीनट भी डाल सकते हो, ठीक है। सिर्फ़ पीनट से भी आप बना सकते हो। आज पीनट मेरे पास में उतना ही था जिससे मैंने चटनियाँ बना दी। खड़ा जीरा मैंने डाला half tea spoon half tea spoon धनिया पाउडर, नमक डाल दिया मैंने। और ये पानी डाल करके एकदम बारीक जो है वो हम चटनी को ग्राइंड करके ले लेते हैं। उसके बाद में इसका जो तड़का है ना वो दोनों चटनी का हम एक साथ में लगाएँगे। मतलब जो तड़के में हम डाल रहे हैं ना वो दोनों चटनी में सेम तड़का जाने वाला है। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून ऑयल लिया और मैंने इसके अंदर डाल दिया माश की दाल, यानी कि उड़द की दाल। दो से तीन खड़ी लाल मिर्च और हींग डाल दिया मैंने। मस्टर्ड डाला हाफ़ टी स्पून से एक टी स्पून के जितना। करी लीफ तो भूलना ही नहीं भाई, करी लीफ डाल दिया मैंने पाँच से छह इनको हाथों से तोड़ करके, क्योंकि ये बड़े बड़े थे। अब ये तड़का हम दोनों में लगा देंगे, बहुत ही ज़बरदस्त ये चटनी बनकर तैयार हो जाती है। पीनट वाली चटनी अगर आपके पास बच जाए तो आप डिब्बे में रख करके दोबारा यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये जो कोकोनट की चटनी है ये आप बाद में यूज़ नहीं कर सकते। टेस्ट में ज़मीन और आसमान का फ़र्क आ जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है बैटर के अंदर। अब हम फटाफट से डोसा बनाएँगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये One four teaspoon baking soda, ठीक है? बेकिंग सोडा डालने से फ़ौरन से ये बैटर एक्टिवेट हो जाएगा। और इसके अंदर एक टीस्पून मैंने पिसी हुई चीनी डाला है। पिसी हुई चीनी डालने से डोसे का जो आ, बैक साइड की जो क्रिस्पीनेस है ना वो एक तो बढ़ जाएगी, दूसरा इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा, ठीक है? अब डोसे के पैन को मैंने गरम किया, थोड़ा सा ऑयल डाला और इसको हमने पोंछ दिया है। इस तरीके से आपने अच्छे से वाइप कर देना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए, ये काम आपने करना ज़रूरी है। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो इसका टेम्परेचर नॉर्मल होगा, दूसरा तवा भी सीजन हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा डोसा मोटा बनाना है, जो हम नॉर्मल डोसा बनाते हैं ना, साउथ इंडियन डोसा एकदम क्रिस्पी सा, वो थोड़ा पतला फैलाते हैं, इनको थोड़ा सा आपने जाड़ा यानी कि मोटा रखना है। और ये डोसा ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, छोटा ही होता है। अगर ये बड़ा होता है तो मैं थोड़ा और इनको मतलब बैटर थोड़ा और ज़्यादा लेकर के बड़ा कर देती। जब ये ऊपर से थोड़ा ड्राई लगने लग जाएगा तो मैंने फ्लेम को जो है ना बैटर फैलाने के बाद मैंने फ्लेम थोड़ी सी बढ़ा दी थी, मतलब ज़ीरो से थोड़ा सा बढ़ा दिया था। उसके बाद जब ये ऊपर से ड्राई लगने लग गया तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे ये बटर। आप घी चाहो तो घी लगा सकते हो, बटर और घी दोनों में ही डोसा बहुत यमी लगता है दोस्तों। वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, मुझे सपोर्ट करिए। और ये जो डोसा है ना, इसका भी बैटर फॉर्मेंट करने के बाद ही बनाते हैं। मैं किसी दिन लाइव में आपको ये डोसा बना करके दिखाऊँगी फॉर्मेंटेशन वाला। अगर आप चाहते हो मेरी तरह इस डोसे को पलट देना तो आप पलट दीजिए। ये डोसा थोड़ा सा मोटा होता है इसलिए मैं इसको एक बार ज़रूर पलट देती हूँ। चलिए ये हमारा एक रेडी हो गया है। ऊपर से ये क्रिस्पी है, अंदर से हल्का सा सॉफ्ट होता है। तो थोड़ी देर में ये अपने आप थोड़ा और क्रिस्पी हो जाएगा। गर्म होने की वजह से ये थोड़ा सा सॉफ्ट लगता है। मैं आपको तोड़ करके भी दिखाऊँगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अभी लाइक कर दीजिए दोस्तों, और मेरे लाइव स्ट्रीम में भी ज़रूर आया करिए। मैंने दिवाली स्पेशल गुलाब जामुन की रेसिपी, लड्डू जो बेसन के लड्डू बनते हैं वो सब मैंने आपको बनाना बताया है, उसको ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए ये देखिए जी, जैसे थोड़ा सा डोसा ठंडा हुआ ये हल्का हल्का और क्रिस्पी हो गया है, आप ये देख सकते हो। आप देखा आपने, तो झटपट से मज़ेदार से benne dosa हमारा रेडी हो गया है। आप भी इसको बनाकर एंजॉय करिए। कल फिर आऊँगी कुछ और नई और यमी रेसिपी के साथ में। Thanks for watching.